So, hello guys, कैसे हैं आप लोग मैं हूँ आमेर हाजर हूँ फिर से एक नावले लेकर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको ड्राइंग बहुत सदा पसंद है ड्राइंग एक आर्ट है और ड्राइंग करने के लिए हमें आम तोर पर नोटबुक की ज़रुद परती है नोटबुक पर हम स्तमाल करते हैं पैंसल का, ब्रशिस का, कलर्स का उसकी साहता से हम ड्राइंग करते हैं But now we are living in 21st century and this century is called era of technology In 21st century में काफी हद तक नोटबुक की जगह स्मार्टफोन से ने, टैबलेट से ने, कम्प्यूर सिस्टम से ने ले ली है तो अगर हमें अपने स्मार्टफोन पे ही ड्राइंग करनी है, तो हम कौन सी यूटिलिटी, कौन सा टूल, कौन सा अप्लिकेशन यूज़ करेंगे आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा जी हाँ, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ Best 5 Android Applications जिनका इस्तमाल करते हुए आप अपने Android स्मार्टफोन को Notebook की तरीके यूज़ कर सकते हैं और धेर सारे features available होंगे इन एप्लिकेशन पे, ये top 5 5 applications आप देख सकते हैं और आप अपने लिए अगर आपको drawing पसंद है तो आप उनमें से कोई एक application यूज़ कर सकते हैं तो इस वीडियो को पुरा का पुरा लास्त तक देखिए Hi, this is Amir और चलिए करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट IBS Paint Application यह application बिल्कुल free में available है आपको इसको download करने के लिए बस करना क्या होगा आपको जाना है अपने प्ले स्टोर पे प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको बस सिंपली सर्च बॉक्स पे चले जाना है और यहाँ पर आपको टाइप कर दिना है Ibis Paint जैसे ही आप इसको टाइप करेंगे Ibis Paint X आपको टॉप पे दिखाए दे रहा है यहाँ पर सर्च रिस्टी में मेरे पहले से available है आपको इसको सर्च कर देना है यह application 4.6 की star rating रखता है आपको देखने को मिल रहा होगा यहाँ पर मैं टाइक करके आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ तो यह application यहाँ पर फ्री में available है 4.6 की है star rating और यह application तकरीबन 28 MB का है आप इसको डाउनलोड कर लेंगे और डाउनलोड करने के बाद आप गजब की features एक्सेस कर पाएंगे तो मैंने इसको पहले से डाउनलोड कर लिया मैं आपको इसका interface एक बार दिखा देता हूँ open करने को यह कैसे दिखा देता है जब आप इसको first time डाउनलोड करेंगा डाउनलोड करके आप जब इसको first time open करेंगे में भी आप से permission मांगेगा कुछ storage वगरा कि वो आप इन्हें allow कर देंगे यहाँ पर हम इसके home पर पहुंच गए है चुकि मैंने आपको बताया कि free के application है तो यहाँ पर थोड़े बहुत aids आपको देखने को मिल सकते है नया project create करना है उसके लिए आपको जहाँ पर जाना है तो suppose मैं यहाँ पर size choose करने के बाद यहाँ पर आपको multiple options है जिनका इस्तमाल करते हैं आप drawing कर सकते हैं नीचे जाएंगे आप ब्रस दिखाएदर आप इस पर क्लिक करिए आपको डेर सारे tools मिल जाएंगे इन tools का इस्तमाल करके आप आसानी से drawing कर पाएंगे यहाँ पर layers available है जब आप काम करेंगे तो यह layers perfectly काम करेंगे अगर आपको बिल्कुल drawing आती है तो आप इस application का इस्तमाल करते हुए drawing आसानी से कर पाएंगे और भी कई सारे चीजे हैं आप अगर पूरा उपर से नीचे तक इसके interfaces देखेंगे तो अच्छे-च्छे features हैं जिनका इस्तमाल करते हुए आप drawing कर पाएंगे अब इसके users के साफ साफ को अरड़ी जैसे कि बैने आपको बता दिया 4.6 star rating दी गई है तो यह घजब का application अगर आप drawing करते हो तो यह application आपके लिए काफी helpful हो सकता है तो यह इस list का सबसे पहला application था अब हम बात करते हैं कि drawing list में दूसरा application कौन सा है तो इस list का दूसरा application है MobiBand MobiBand यह application इस list का दूसरा application है MediBand और यह application भी बिल्कुल free of cost available है आपको अगर यह application डाउनलोड करना है तो आपको simply play store पे ही जाना है जहाँ पर आप इसको search box में जाके बस search कर देंगे और search करने बर से आपको यह देखने को मिल जाएगा तो एक बर मैं search करके दिखा देता हूँ यहाँ पर जैसे मैं MediBand टाइप करूँगा और टाइप करने के बाद यहाँ पर मुझे search results में देखने को मिल जाएगा डाउनलोड करके आप इसके मैं review आपको पढ़ा देता हूँ यहाँ पर फिर भी में bottom पर जाओंगा तो आप यहाँ पर देखेंगे काफी अच्छे ची review देखने को मिल जाएगे तो सबसे पहले आप इसको डाउनलोड करेंगे डाउनलोड करने कवा जब इसको आप open करेंगे तो open करने कवाद मैंने आपको बताया, first time जब आप इसको open करेंगे तो आपसे maybe कोई permission मंगेगा आपको वो permission देनी है जैसे कि storage की और आप उसके बाद आप login कर जाएंगे login करने के बाद आपको यहाँ पर ऐसे देखने को मिल जायाएगा आप आपको करना है कि आपको इतन नया drawing create करना है तो यहाँ पर new canvas पर आप click करेंगे और जैसे new canvas पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको size बगरा कि कुछ details दिखाई देगा आप अगर size में कुछ size की width और height में कुछ changes करना साहते है तो edit पर जाएंगे और edit पर जाने के बाद आप अपने चांजवार यहाँ पर changes कर देंगे और इसके बाद आपको create पर click कर देना है जैसे आप create पर click करेंगे तो यहाँ पर आप पहुंच जाएंगे अब यहाँ पर simply धेर सारे tools हैं जिनका इस्तेमाल करके आप कुछ भी create कर सकते हैं और साथी साथ आप drawing कर सकते हैं color fill up कर सकते हैं और यह application भी आपके लिए बहुत ज़दा helpful होने वाला है यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर bucket है color के लिए यहाँ पर आप transformation कर सकते हैं एक चीज़ को उठा कर किसी दूसरी चीज़ पर डाल सकते हैं तो drawing के लिए यह भी आपके लिए best application हो सकता है जो कि यह list number 2 पे था artflow यह भी बहुत ही अच्छा application है download करने के लिए आपको करना क्या है simply आपको चले जाने अपने play store पे और play store के search box में आपको type कर देना है artflow जैसी आप artflow type करेंगे type करने के बाद आप search कर देंगे उसको search करेंगे search में आपको देखने को मिल जाएगा इसकी start rating थोड़ी सी कम है but star rating पर मत जाएगा यह application भी बहुत अच्छे से काम करता है 3.7 की है star rating और अगर आप इसको देखेंगे इसको भी 1 million से भी ज़्यादा बाद download किया जा चुका है आप जब इसको download करेंगे तो यह ज़्यादा size का होगा नहीं तकरीबन 11 MB की यह file होगी आप इसको download करने के फिस दिखा देता हूँ तो बस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा उपर rubber है याप इरेजर करते हुए जो भी आप drawing बनाएंगे उसको आप delete कर सकते हैं और साथी साथ यहाँ पर आपको डेर सारे tools देखने को मिल जाएंगे जिनका इस्तमार कर सकते हैं आप अपने इच्छनुसार घटा बढ़ा सकते हैं और आप देखेंगे यहाँ पर brush में जाएंगे तो brush का size भी आप अपने इच्छनुसार कस्टमाइज कर सकते हैं कितना मूटा रखना है कितना पदला रखना है अब जैसे यहाँ से मुझे rubber यूज़ करना है तो rubber का size में यहाँ से यह अगर आपके पास एक touch pen है तो आपके लिए और भी helpful होगा इसका इस्तमाल कर सकते हैं आप drawing के लिए तो यह इस list का तीसरा application था अगर आपको drawing पसंद है तो आप artflow application का यूज़ कर सकते हैं और अपने drawing को और भी attractive बना सकते हैं अपने android smartphone का यूज़ कर सकते हैं drawing के लिए तो जाना है play store पे और play store के search box पे simply आपको चले जाना और वहाँ पे आपको type कर देना है paper draw तो जैसे मैं paper draw टाइप करूंगा इस कुछ देखने को मिलेगा में भी आप से google account के through login करने के लिए बुलेगा तो आपको पास जो भी google account होगा उसका इस्तमाल करते हैं आप login कर जाएगा यहाँ पर plus button पर आपको click करना है जैसे plus button पर click करेंगे आपसे नया project का नाम पूछे का suppose मैं कोई draw कर रहा हूँ तो यहाँ पर drawing 1 मैं नाम दे दूँगा और यहाँ से मैं कर दूँगा ok जैसे मैं ok करूंगा तो यहाँ पर आपसे कुछ instructions बता रहा है drawing आप किस टाइप से करना चाहते हैं simple रहेगा जो भी रहेगा आप यहाँ से choose कर लिजे choose करेंगे इसके बाद आप यहाँ के plus button पे आपको चले जाना है और plus button पे जाने के बाद यहाँ पर आपका यह page open हो चुका है आप यहाँ से press उठाईए pencil उठाईए जो भी आपके इच्छा है उसके साबसे आप यहाँ से चीजे लेकर आप आराम से draw कर सकते हैं साथे साथ text भी लिख सकते हैं और यह application premium में भी available है अगर आप चाहें तो आप इसका premium application भी use कर सकते हैं और आप आराम से drawing कर सकते हैं तो यह काफी अच्छा application है आप इसको use करके आप अपने drawing experience को और भी अच्छा बना सकते हैं अब इसको use कैसे करना है इस पर मैं आपको बाद में आपा जो मैं चैसे ख सकते हें और आप इसक Mystic आप आप इसके सक Judge布 मैं forensic सकते हैं और इसकित कोश्ग का रचंग्ण छिност, इसकते हैं वीजरे को यह कैसे अरण 289 कावि स्तुआच.